तो बच्चों आज हम बात करेंगे aakalan karyaptrak- 9 Hindi kaksha 6, जो कि आपको आज प्रोवाइड किया गया। ये आपका 10 नंबर का टेस्ट है। तो स्टार्टिंग में हमको ये जो पैराग्राफ दिया हुआ एकांकी के रूप में, इसको हमें पढ़ना है, ठीक है ना। और पढ़ने के बाद में नीचे कुछ क्वेश्चन है, इनके आंसर देने हैं और कुछ क्वेश्चन व्याकरण से हैं, ठीक है। तो पैराग्राफ को आप अच्छे से पढ़ लेना। हम डायरेक्ट देखेंगे क्वेश्चन और क्वेश्चन के साथ में उनके आंसर, क्योंकि हम लेट हैं, ठीक है, और लेट वीडियो अपलोड हो रही है, तो फटाफट मैच कर लो, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, गद्यांश में मोहन की उम्र कितनी होगी? तो गद्यांश में मोहन की जो उम्र है 8-9 वर्ष है, ठीक है ना, सा ऑप्शन राइट है। पहले में कौन सा ऑप्शन राइट है, सा। सेकंड क्वेश्चन है, गद्यांश में गलीचे किन पर बिछे हैं? तो यहाँ पर तख्त पर, ठीक है ना, सा ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, गद्यांश में पहली सॉरी गद्यांश में पुस्तकें कहाँ लगी हैं? तो पुस्तकें कहाँ लगी हैं, आलमारियों में, ठीक है। तो फिर से देखो, फर्स्ट में सा, सेकंड में सा, थर्ड में आ, ठीक है। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि गद्यांश में सुंदर फ्लैट का दृश्य कहाँ पर है? हम्म, तो सड़क के किनारे, बा ऑप्शन है। <clears throat> क्वेश्चन 5, गद्यांश के अनुसार एकांकी का क्या अर्थ होता है? एकांकी का क्या अर्थ होता है? तो एक अंक वाला, द ऑप्शन राइट है, ठीक है। फिर से देखो, क्वेश्चन नंबर 4 में बा, क्वेश्चन नंबर 5 में दा, ठीक है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर 6, पर्दा उठाने पर, एक मिनट एक minute, question number 6, question number 6 था ना बच्चों, एक मिनट, हाँ क्वेश्चन नंबर 6 है। 5 में क्या था, एक अंक वाला। <clears throat> पर्दा उठाने पर एक तख्त पर लेटा रिक्त स्थान में शब्द होगा, यहाँ पर हमें फिल करना है। तो कौन लेटा था? हम्म, मोहन, द ऑप्शन है, ठीक है, मोहन लेटा था। क्वेश्चन 7, क्लास शब्द का अर्थ क्या है? कक्षा होता है, ठीक है। फिर से देखो, 5 में द, 7 में मोहन था, सॉरी 6 में मोहन था, ठीक है, द ऑप्शन राइट है। <clears throat> 7 में क्लास शब्द का अर्थ क्या होता है? कक्षा, ठीक है। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन नंबर 8, छोटी शब्द का विलोम शब्द बड़ी हो जाएगा, ठीक है, विनो-, विलोम का मतलब उल्टा। अगला <clears throat> क्वेश्चन 9, कुर्सियाँ शब्द का एक वचन, तो कुर्सी हो जाएगा। 10, घर शब्द का पर्यायवाची शब्द होता है भवन, ठीक है। तो 8 में सा, 9 में सा, 10 में बा, ठीक है, क्लियर है। तो ये थी assessment 9 Hindi कंप्लीट हुई। कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.